Everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 12th English की इलेक्टिव बुक Kaleidoscope का थर्ड Short Story जो है A Wedding in Brownsville, उसे हम पढ़ने वाले हैं। ये थर्ड Short Story है आपकी। इसके Author हैं Isaac Bashevis Singer या Isaac Bashevis Singer भी आप इसे कह सकते हैं। इनका जन्म हुआ था पोलैंड के अंदर, 1902 में इनका जो है बर्थ हुआ था और 1991 में 1991 में जो है इनकी डेथ हो गई थी। इनका जन्म हुआ पोलैंड के अंदर। His father and grandfather were rabbis. अब इनके पिताजी और दादाजी जो थे वो यहूदियों के पादरी या धर्मगुरु थे। And he was educated in Warsaw rabbinical seminary. और वर्सा के रेबिनिकल सेमिनरी में इनकी जो है एजुकेशन हुई थी। 1935 में क्या हुआ था, ये यूएस में आ गए थे। And since then has worked as a regular journalist and communist columnist for the New York paper the Jewish Daily Forward. और यूएस में आने के बाद इन्होंने न्यूयॉर्क के अंदर एक न्यूज़पेपर आता था जेविश डेली फॉरवर्ड, उसके अंदर एक लेखक के रूप में, एक संपादक के रूप में इन्होंने काम किया था। Apart from some early work published in Warsaw, nearly all his fiction had been written in Yiddish for this journal. अब इनके कुछ एक ही ऐसे काम थे जो मतलब इन्होंने वर्सा में जो भी पब्लिकेशन थे से रिलेटेड काम किए थे उसमें से कुछ ही ऐसे थे जो इस काम से अलग रहे, बाकी तो सारे क्या है यिडिश लैंग्वेज में ही इन्होंने लिखे थे इस जर्नल के अंदर। It is relatively recently that Singer work has been translated at translated on any scale and that his merit and the endurance of his writing have been recognized by a general audience. अब ये कुछ इससे इस तरह से मेल जोल खाता था कि सिंगर के जो भी काम थे, Isaac Bashevis Singer के जो भी काम थे वो, वो क्या है, कुछ समय पहले आ, कुछ समय हुआ था कि सिंगर की जितने भी काम से पब्लिकेशंस थी उसे थोड़े टाइम में ही क्या कर दिया गया, ट्रांसलेट कर दिया गया या फिर अनुवाद कर दिया गया इनका दूसरी लैंग्वेज में। और उसके थ्रू क्या हुआ, इनकी काफ़ी ज़्यादा एंड्योरेंस मेरिट में आए, यानी कि काफ़ी ज़्यादा फेम में आए। उस ट्रांसलेशन के बाद लोगों ने इनके जो काम की सराहना की, काफ़ी इनके काम को पसंद किया और इनका नाम जो है वो बना रहा, ये टिके रहे, एंड्योरेंस रहे, यानी कि टिकाऊ रहे। He was awarded the Nobel Prize for Literature in 1978। 1978 में इन्हें लिटरेचर के लिए नोबेल प्राइज मिला। हिज पब्लिकेशंस इंक्लूड, इनकी पब्लिकेशन में आते हैं a friend of Kafka, the scenes science the science and other stories. ये इनकी पब्लिकेशंस में कुछ एक काम है जो इनके uh, आते हैं। अब इनमें कुछ वर्ड्स आए हैं जैसे रेबीज, जो मैंने येलो हाईलाइट किए हैं। ये रेबीज का मीनिंग होता है यहूदियों के पादरी, और दूसरा वर्ड है एंड्योरेंस। एंड्योरेंस का मीनिंग होता है टिकाऊपन या टिके रहना, लंबे समय तक टिके रहना। तो ये कुछ वर्ड्स थे जो आए। अब आगे बढ़ते हैं हम।
Now the wedding had been a burden to Doctor Solomon Margolin from the very beginning. अब कहानी की शुरुआत होती है, इसमें कुछ कैरेक्टर्स हैं जिनमें मेन फेम में आते हैं डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन और उनकी वाइफ है ग्रेटल। तो जो शादी है जिस पर ये जाना चाहते हैं, जिसका हम, जिस बारे में हम चैप्टर पढ़ रहे हैं, Brownsville में जो होने वाली है शादी, वो शुरू से ही डॉक्टर सोलोमन मार्गिल, मार्गोलिन के लिए एक बर्डन थी फ्रॉम द वेरी बिगनिंग, शुरू से ही। True it was to take place on Sunday. अब सच बात है ये कि ये शादी तो संडे को ही होने वाली थी, but Gretel had been right when she said she was the, that was the only evening in the week they could spend together. लेकिन ग्रेटल का भी कुछ कहना था। ग्रेटल का क्या कहना था कि संडे की बात कर रहे हो तुम शादी की, लेकिन संडे ही ऐसा दिन होता है जिसे कि हम शाम को साथ में बिता सकते हैं, और संडे की तुम बोल रहे हो कि शादी है। His responsibilities to the community made him give away the evenings that belong to her. अब बात क्या आती है कि डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन थे, वो एक कम्युनिटी से जुड़े हुए थे, और जिस कम्युनिटी से वो जुड़े हुए थे उस कम्युनिटी के साथ जुड़ने के बाद इसके वाइफ की जो शामें थी वो सारी क्या है ये कम्युनिटी को देते थे, यानी कि उसी में उलझे रहते थे, अपनी वाइफ को वो समय नहीं दे पाते थे। मेन बात ये बोली गई है। The Zionist had appointed him to a committee, committee. अब जियोनिस्ट जो लोग थे उन्होंने डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन को एक कमेटी के अंदर अपॉइंट कर लिया था। जियोनिस्ट क्या होते हैं? ऐसे लोग होते हैं जो यहूदियों को उनके जो मेन घर है, राष्ट्रीय घर है पैलेस्टाइन, उसमें वापस से पहुंचाने के जो समर्थक हैं या उसमें हेल्प करते हैं, वो जियोनिस्ट होते हैं। He was a board member of a Jewish Scholastic Society. अब वो एक जेविश स्कॉलिस्टिक सोसाइटी का मेंबर था, बोर्ड मेंबर था। He had become co-editor of an academic Jewish quarterly. अब उसे अकेडमिक, एक अकेडमिक जेविश का जो है क्वार्टरली यानी कि तीन माह के लिए को एडिटर यानी कि सह संपादक बनाया गया। And though he often referred to himself as an agnostic and even an atheist. अब तीन माह के लिए तो इसे सह संपादक बना दिया गया था। ये शुरू से ही क्या है, भगवान में संशयवादी रख, संशयवादी था भगवान को लेकर, यानी कि ऐसा लगता था इसे कि भगवान है या नहीं, ये संशय में रहता था, संदेह में रहता था। और दूसरा क्या, ये एथेइस्ट था, यानी कि काफ़ी ज़्यादा निरीश्वरवादी था, ईश्वर को नहीं मानता था। Nevertheless for years he had been dragging Gretel to Seder's at Abraham Meckel's, a landsman from Saint-Simon. लेकिन कंट्रास्ट में ही, साथ साथ में ही कंट्रास्ट दे दिया इसका कि एक तरफ तो ये निरीश्वरवादी है, भगवान को नहीं मानता, और दूसरी तरफ क्या है, सालों से वो अपनी वाइफ ग्रेटल को लेकर जाता था सेडर्स के यहाँ, अब्राहम मेकल के यहाँ, जो कि एक लैंड्समैन है यानी कि ज़मींदार है सैंसीमिन का, वहाँ पर वो सेडर्स में लेके जाता था उसे, यानी कि सेडर्स हम कह सकते हैं एक तरह से जो धार्मिक उत्सव होते हैं उस तरह का कुछ होता है, वहाँ पर ये ले जाया जा, ले जाता था हमेशा ही। Doctor Margolin treated rabbis, refugees and Jewish writers without charge. अब डॉक्टर मार्गोलिन क्या करते थे, जो भी यहूदियों के पादरी होते थे, रेफ्यूजी लोग होते थे या जैविश यहूदी राइटर्स होते थे, उनसे कोई भी चार्ज नहीं लेता था। उन्हें मेडिसिन भी सप्लाई करता था, देता था। अगर ज़रूरत पड़ती थी तो उन्हें हॉस्पिटल बेड भी प्रोवाइड करता था। ये काम डॉक्टर मार्गोलिन करता था, हालाँकि वो निरीश्वरवादी था। अब मीनिंग देखिए इसके, जियोनिस्ट मैंने आपको बताया जैसे यहूदियों को उनके राष्ट्रीय घर पैलेस्टाइन में पुनर्स्थापित करने के समर्थक, advocates of resettling Jews in Palestine as their national home. Second है स्कॉलिस्टिक, ये स्टडी से रिलेटेड होता है, होता है, connected with schools and education. Third है एगोनिस्टिक, ईश्वर के अस्तित्व में संशय रखने वाले, not sure about God God's existence, जो ऐसा समझते हैं कि भगवान है या नहीं, ये कंफर्म नहीं है। एथेइस्ट जो निरीश्वरवादी होते हैं, नास्तिक होते हैं, one who believe that there is no God. Thereafter Seders, Seders क्या होता है? यहूदियों के घर अथवा समुदाय की एक पूजा। धर्म से रिलेटेड मैंने आपको जो बताया था, ये, ये यहूदियों के घर में या समुदाय में होने वाली एक ऐसी पूजा होती है जिसमें कि भोजन का आयोजन भी शामिल होता है, यानी कि खाने पीने की व्यवस्था भी होती है। जैविश होम और community service including a dinner. Last है रेबिस, जो कि ऑलरेडी बता चुका हूँ, यहूदियों के धार्मिक गुरु या यहूदियों के पादरी, लीडर और टीचर ऑफ जेविश लॉ। अब आगे बढ़ते हैं हम। There had been a time when he had gone regularly to the meetings of Sendzimir Society. अब काफ़ी समय तक ये क्या है, रेगुलरली सेंसिमिनर सोसाइटी की मीटिंग्स में जाता रहा, had accepted positions in their ranks, और उसे जो भी पद दिया जाता था वो ये ग्रहण करता था, and had attended all the parties, जो भी पार्टीज होती थी उन्हें अटेंड करता था। Now Abraham Meichel was marrying off his youngest daughter Sylvia. अब जो मेन शादी की बात आती है वो इसी लड़की की शादी की बात चलेगी। तो अब मेन बात आ गई थी कि अब्राहम मेखल जो है वो अपनी छोटी, सबसे छोटी बेटी सिल्विया की शादी करने जा रहा था। The minute the invitation arrived, जैसे ही वो इन्विटेशन आया ना, ग्रेटल ने तो एक अनाउंसमेंट कर दी, अपना डिसीजन दे दिया that she was not going to let herself be carted off to a wedding somewhere out in the wilds of Brownsville. उसने तो सीधा सीधा अनाउंसमेंट कर दिया कि मैं कोई ऐसी वेडिंग में नहीं जाने वाली जो कि शहर की भीड़ भड़ाके से इतनी सुनसान इलाके में दूर हो, उस शादी में मैं कतई नहीं जाने वाली। If he Solomon wanted to go and gorge himself on all kinds of greasy food, coming home at three o'clock in the morning, that was his prerogative. आगे बात आती है, वो ये कहती है ग्रेटल कि सोलोमन मार्गोलिन अगर जाना चाहता है तो जाए, वहाँ ठूस ठूस कर खाना चाहता है उस तले हुए फूड को, ग्रीसी फूड को, तो वो भी खाए, लेकिन बात ऐसी है कि उसे सुबह तीन बजे तक वापस घर आना होगा और यही इसकी क्या है, यही इसका मूल अधिकार रहना चाहिए। मान आ, मूल तो नहीं कह सकते इसे, हम कह सकते हैं विशेष अधिकार, यानी कि इसकी प्रायोरिटी एक तरह की रहनी चाहिए।
अब इसके मीनिंग देखिए, मीनिंग है यहाँ पे कार्टेड ऑफ यानी कि कैरिड ऑफ होता है लाद कर ले जाना। वाइल्ड्स यानी कि जो places far away from towns, निर्जन स्थान जो कि शहर से भीड़ भड़ाके से दूर होते हैं। गॉर्ज का क्या मीनिंग है? खूब खाना, ठूस ठूस के खाना, to eat a lot of food. Prerogative का क्या मीनिंग है? विशेष अधिकार, एक स्पेशल राइट होते हैं, उन्हें प्रेरोगेटिव कहा जाता है। अब आगे आता है doctor Margolin admitted to himself that his wife was right. अब डॉक्टर मार्गोलिन कहीं ना कहीं ये चीज़ एक्सेप्ट कर लेते हैं कि उनकी जो पति, पत्नी है, पत्नी श्री हैं, वो बिल्कुल सही कह रही हैं। When would he get a chance to sleep, अब वो खुद सोच रहे हैं कि उसे सोने का टाइम कब मिलेगा, जो कि उसकी पत्नी सही बात कह रही है। He had to be at hospital early morning, Monday morning. अब मंडे की मॉर्निंग को तो उसे सुबह सुबह हॉस्पिटल में होना है। Moreover he was on a strict fat free diet. और सबसे बड़ी बात क्या है, उसे वसा रहित भोजन पर रहना है, यानी कि स्ट्रिक्टली एक फैट फ्री डाइट फॉलो करनी है। A wedding like this one would be a feast of poisons. अब इस तरह की एक शादी क्या है, उसके लिए पूरी तरह से जहर की दावत साबित हो सकती है। Everything about such celebrations irritated him now. अब इस तरह के कोई भी सेलिब्रेशंस होते थे ना, उसे काफ़ी ज़्यादा तंग होता था, इरिटेट होता था। द एंग्लाइज्ड यिडिश, चाहे वो मतलब एंग्लाइज्ड यिडिश हो यानी कि एंग्लो यिडिश कह सकते हैं, ये मतलब दो मिक्स लैंग्वेजेस को बताया गया है कि अगर दो मिक्स लैंग्वेजेस हैं, यहूदी भाषा और इंग्लिश भाषा को मिक्स कर दें, या फिर यिडिश इंग्लिश यानी कि यहूदी जो लोग इंग्लिश भाषा बोलते हैं इस तरह की, या फिर इंग्लिश जो यहूदी भाषा बोलते हैं पहले वो आया। द ईयर स्प्लिटिंग म्यूजिक, कान फाड़ देने वाला यानी कि बहुत लाउड म्यूजिक। अनरूली डांस यानी कि इधर उधर भटक कर ऐसे डांस करना बिना किसी रूल के। Jewish laws and customs were completely distorted. अब जेविश जो लॉज थे, जो रूल थे जेविश, उन्हें बिल्कुल भी फॉलो नहीं किया जा रहा था, यानी कि उनके कानूनों को, रीति रिवाजों को बिल्कुल तोड़ तोड़ मरोड़ दिया गया था। Men who had no regard for Jewishness wore skull caps. अब जो जेविश लोगों को बिल्कुल भी ऐसे फॉलो नहीं करते थे जेविश रूल्स को, यहूदीपन को, वो तो क्या है, वो टोपी पहनते थे अपने सिर पे। And the reverend rabbis and cantors aped the Christian ministers. और जो वहाँ पर आदरणीय धर्म गुरु थे या फिर भजनों में जो आगे गायकी करते थे, गाना गाते थे भजनों में आगे आगे, वो क्या करते थे, ईसाई पादरियों की नकल करते थे, क्रिश्चियन मिनिस्टर्स की नकल करते थे। Whenever he took Gretel to a wedding और bar mitzvah, bar mitzvah important word है, तो जब भी वो किसी वेडिंग में ग्रेटल को लेकर जाता था या बार मितविजा को लेकर जाता था, ही वॉज अशेम्ड, वो काफ़ी शर्मिंदा होता था। बार मितविजा क्या होता है, जब एक लड़का यहूद, यहूदी लड़का तेरह साल का हो जाता है तो उसे कुछ राइट्स दे दिए जाते हैं, कि हाँ भाई अब तुम तेरह साल के हो गए हो, अब तुम पूजा पाठ करने में या फिर पूजा करने में बिल्कुल समर्थ हो, तुम कर सकते हो, तुम्हें इसकी अलाउंस है। ही वॉज अशेम्ड। तो जब भी वो ग्रेटल को किसी शादी में या फिर बार मित्ज़वा में लेकर जाता था वो काफ़ी शर्मिंदा होता था। Even she born a Christian could see that American Judaism was a mess. हालांकि जो ग्रेटल थी ना वो खुद भी क्रिश्चियन थी, लेकिन could see that American Judaism was a mess, लेकिन उसे भी साफ साफ दिखता था कि जो अमेरिकों का यहूदी धर्म है ना, अमेरिकियों का, वो पूरी तरह से उल्ट पुल्ट हो गया, काफ़ी ज़्यादा उसमें मैस आ चुका है। At least this time he would be spared the trouble of making apologies to her. और अब यहाँ पे वो क्लैरिफाई कर रहा है कि वो शादी पर नहीं जाएगी ग्रेटल, तो क्या है अब आ, ये बात ग्रेटल बोल रही है कि अब वो शादी पर नहीं जाएगी तो उसे एटलीस्ट यानी कि डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन का अब ये माफ़ी वाली चीज़ से तो शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा कम से कम। इसके मीनिंग देखिए फटाफट। प्रेरोगेटिव तक हो गया था। फीस्ट ऑफ पॉइजन्स, जहर की दावत, यिडिश ऑलरेडी बता चुके हैं आपको, यहूदियों द्वारा यूरोप में बोली जाने वाली एक बोली है, dialect of mixed German and Hebrew used by Jews in Europe. Reverend का क्या मीनिंग है? आदरणीय, रिस्पेक्टेबल। रेबीज ऑलरेडी बता चुका हूँ, पादरियों को बोलते हैं यहूदियों के। कैंटोस वर्ड है, इसका मीनिंग है यहूदियों के भजन में जो अगुवाई करते हैं, आगे आगे जो मंडली में गाते हैं। अपैड नकल उतारना होता है। बार मित्ज़वा ऑलरेडी बता चुका, the initiation ceremony of a Jewish boy who has reached the age of thirteen and is regarded as ready to observe religious precepts and eligible to take part in public worships. अब आगे बढ़ते हैं हम। एक यहाँ पर पैलिसेड्स का मीनिंग देख लीजिए। पैलिसेड्स है हडसन नदी के किनारे जो स्थित नोकदार पहाड़ियाँ हैं, bold cliffs along the Hudson River, उसके लिए ये वर्ड आया है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Usually after breakfast on Sundays. अब संडे को ब्रेकफास्ट के बाद इनका क्या होता था कि ये जो वाइफ यानी कि ग्रेटल और इसका पति जो है ये हमेशा सेंट्रल पार्क पर जाते थे वॉक करने के लिए। और when the weather was mild या फिर मौसम जब ठीक ठाक होता था तब ये हडसन नदी के किनारे जो घाटियां हैं वहां पर चले जाते थे। बट टुडे आज के दिन सोलोमन मार्गोलिन क्या है, लिंगर्ड इन बेड, बेड पर पड़ा रहा। During the years he had stopped attending functions of the Sendzimir Society. अब काफी सालों से क्या है उसने सेंसिमिनर सोसाइटी के जो फंक्शंस है ना उसे अटेंड करना छोड़ दिया था। Meanwhile the town of Sendzimin had been destroyed. और इसी बीच क्या हुआ, सेंसिमिन सोसाइटी का जो एक टाउन है सेंसिमिन्स का वो पूरी तरह से नष्ट कर दिया गया था इसी बीच जब ये छोड़ा था इसने वहां पर जाना। His family there had been tortured, क्योंकि वहां पर उसकी फैमिली को टॉर्चर किया गया था, जलाया गया था, गैस से भी मारा गया था, गैसेस के थ्रू, हानिकारक गैसेस के थ्रू। मैनी सेंसिमिनर्स हैड सर्वाइव्ड, उसमें काफ़ी सेंसिमिनर लोगों ने काफ़ी सहन किया और बाद में क्या हुआ वो किसी न किसी तरह कैंप के थ्रू अमेरिका आ गए। But most of them were younger people whom he Solomon had not known in the old country. लेकिन उनमें से काफ़ी लोग ऐसे भी थे जिन्हें सोलोमन जानता नहीं था क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा यंग एज के थे। Tonight everyone would be there, आज की रात तो वो शादी में सारे के सारे होने वाले हैं। The Sendzimir belonging to the bride's family and they and the Trash polars belonging to the grooms. अब ये वहाँ पर बताता है कि आज की रात तो वहाँ पर सारे के सारे ही होने वाले हैं। अब उनमें कौन-कौन होगा, जो वधू पक्ष है उसमें तो सेंसिमिनर लोग होंगे, होंगे और जो वर पक्ष है उसमें टेरेस पोलर्स जो लोग हैं वो होंगे। तो सारे के सारे क्या है उसे टॉर्चर करेंगे, तंग करेंगे। He knew that they would pester him, वो जानता था कि वो लोग इसे किस प्रकार से परेशान करेंगे, उसे रिप्रोच हिम, उस पर दोष लगाएंगे, फॉर ग्रोइंग अलूफ, और किस लिए दोष लगाएंगे, वो उसे फटकारेंगे, उसे घमंडी कहेंगे। Drop hints that he was a snob, उस पर ये इल्ज़ाम लगाएंगे कि वो घमंडी है। और reproach him for growing aloof, अकेले अकेले दूर दूर रहने के लिए फटकारेंगे भी। स्नोब घमंडी होता है। They would address him familiarly, वो उससे फैमिलियरली मिलेंगे, बातचीत करेंगे। Slam him on the back, उसकी पीठ भी थपथपाएंगे, एक तरह से थप्पड़ मारने की तरह से। Drag him off to dance, और उसे खींचकर डांस करने के लिए भी लेकर जाएंगे, यानी कि उसे टॉर्चर करेंगे एक तरह से। पैलिसेड्स आपको बता दिया था, हडसन नदी के किनारे स्थित जो नोकदार पहाड़ियां हैं उसके लिए यूज़ हुआ है। पेस्टर, पेस्टर क्या होता है, परेशान करना, एनोय करना। रिप्रोच क्या होता है, फटकारना, दोष लगाना। और स्कोल्ड और एक्यूज। अलूफ क्या होता है, दूर दूर रहना, कीप अवे फ्रॉम। स्नोब अभी, अभी आपको बताया घमंडी, a person with superiority complex. तो अब आगे बढ़ते हैं चैप्टर में। Well even so we had to go to Sylvia's wedding, लेकिन वो कहता है कि चलो ठीक है, फिर भी हमें सिल्विया की शादी पर तो जाना ही पड़ेगा, वो खुद जाएगा चाहे उसे ही जाना पड़ेगा, ही यूज हुआ है। He had already sent out the present, अब क्यों जाना पड़ेगा, क्योंकि उसने ऑलरेडी उपहार भी भेज दिया है। The day he had dawned, अब आगे क्या हुआ, दिन उग गया था। Grey and dreary as dusk, दिन उग गया था, थोड़ा सा लेटी सा था और धुंध की वजह से क्या है उसमें काफ़ी निराशा नीरसता सी भरी हुई थी। ओवरनाइट पूरी रात को क्या था, काफ़ी ज़्यादा जो है बर्फ गिरी थी। Solomon Margolin had hoped to make up for the sleep he was going to lose. अब सोलोमन मार्गोलिन क्या चाहता था कि वो अपनी नींद पूरी कर ले जो कि उसे शादी में खोनी है रात को। But unfortunately he had woken even earlier than usual, लेकिन उसके कंट्रास्ट में ही क्या हुआ, उसके कंट्रेरी ही क्या हुआ, उसकी नींद यूजुअली रेगुलर डेज से भी जल्दी खुल गई। फाइनली ही गोट अप, आखिरकार अब वो उठ गया था। ही शेव्ड हिमसेल्फ मेटिकुलसली, अब उसने खुद को अच्छे तरह से मतलब, अ, एट द बाथरूम मिरर, अब उसने बाथरूम के मिरर शीशे के सामने खड़े होके अच्छे से अपनी शेव बनाई सावधानी पूर्वक। And trimmed the grey hairs at the temples. Temples होता है कनपट्टी, जिसे हम कहते हैं आईब्रो, और जो, अ, मेंस की कलम होती है उसके बीच का भाग होता है उसे कनपट्टी कहते हैं, टेम्पलेस कहते हैं। सो, उसने क्या है वहाँ पर जो ग्रे भूरे से बाल खड़े थे उन्हें भी ट्रिम किया। Today Of old age he looked his age. अब काफ़ी सालों में उसने अब आज अपनी एज पर क्या है गौर किया। There were bags under his eyes. अब उसकी आंखों के नीचे क्या है, काफ़ी ज़्यादा आंखें मतलब ऐसे लटकी सी लग रही थी, आंखों के नीचे का मांस। And his face was lined, काफ़ी उसके फेस पर झुर्रियाँ आ गई थी। Exhaustion showed in his features, थकान उसके पूरे चेहरे पर उसकी हाव भाव में देखी जा सकती थी। His nose appeared longer and sharper than usual. अब उसकी नाक जो है ना वो काफ़ी पहले से लंबी और तीखी लग रही थी। There were deep folds at the side of his mouth, और उसके चेहरे पर क्या है काफ़ी खड्डे बन गए थे उम्र के तकाजे के हिसाब से। After breakfast he stretched out on the living room sofa. अब उसने ब्रेकफास्ट किया और लिविंग रूम के जो सोफा है वहां पे जाके पड़ गया, स्ट्रेच करने लग गया अपना, मतलब लिट गया पूरी तरह से। From there he could see Gretel, वहां से वो अपनी वाइफ ग्रेटल को देख रहा था। Who was standing in the kitchen, जो कि स्टैंड खड़ी थी किचन के अंदर, आयरनिंग प्रेस कर रही थी। ब्लॉन्ड यानी कि उसके भूरे सफ़ेद बाल थे, फेडेड, उसकी फेडेड मिडल एज्ड। अब काफ़ी उसका चेहरा जो है पहले से नीरस हो चुका था, यानी कि अब उसके चेहरे पर वो चमक नहीं थी, वो चमक जा चुकी थी। मिडल एज्ड, काफ़ी वो एज हो चुकी थी उसकी। She had on a skimpy petticoat. अब उसने एक ऐसा पेटीकोट पहना था जो कि काफ़ी, जिससे बॉडी का पार्ट दिख रहा था, पेट और ब्रेस्ट के बीच का भाग। And her calves were as muscular as a dancer. उसके जो टांगों के पीछे का भाग था वो उतना ही मस्कुलर था, उतना ही मांस से भरा हुआ था जैसे कि एक डांसर का होता है। तो चलिए यहाँ तक के मीनिंग देखते हैं। ड्रियरी का क्या मीनिंग है? ड्रियरी है नीरस या अनाकर्षक, बोरिंग, अनइंटरेस्टिंग। मेटिकुलसली वर्ड है अत्यधिक सावधानीपूर्वक, वेरी केयरफुली। टेम्पलेस कन पट्टियां, flat parts on each side of forehead. Lined यानी कि झुर्रियादार, विद रिंकल्स, एग्जॉशन थकान को कहते हैं। ब्लॉन्ड क्या होता है? विद फेयर और येलो हेयर। और काल्व्स क्या होता है? टांगों की पिंडलियां, या फिर कह सकते हैं द बैक ऑफ लेग्स। और उसके बाद है स्किम्पी। स्किम्पी वर्ड है disapproving, not large enough. Skimpy clothing shows a lot of your body, यानी कि बहुत ज़्यादा बड़े भाग में नहीं, थोड़े से ही भाग में। और स्किम्पी वर्ड अगर क्लोथिंग के लिए यूज़ करते हैं तो वो होता है कि बॉडी के पार्ट पर आपने ज़्यादा क्लोथ्स नहीं पहने हैं, बहुत ही कम क्लोथ्स पहने हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Gretel, okay, Gretel had been a nurse in the Berlin hospital where he had been a member of the staff. अब आगे बात आती है, वो ग्रेटल की बात करता है कि ग्रेटल जो है ना बर्लिन हॉस्पिटल में नर्स रह चुकी है, जहां पर कि वो खुद यानी कि डॉक्टर मार्गोलिन जो है उस स्टाफ का एक मेंबर था। ऑफर फैमिली, अब ग्रेटल की फैमिली की बात आती है, उसका एक भाई जो कि नाजी था वो मर गया था टाइफस नाम की बीमारी से रशियन प्रिजन कैंप के अंदर। और उसका जो दूसरा भाई था, second brother, who was a communist, वो एक कम्युनिस्ट था, एक संपादक के टाइप था कुछ, यानी संपादक तो नहीं कह सकते हम इसे, कहते साम्यवादी शायद वर्ड होता है इसके लिए। तो कम्युनिस्ट था, साम्यवादी था, had been shot by the Nazis, जिसे कि नाजी लोगों ने ही मार दिया था। Her aged father vegetated at the home of his other daughter in Hamburg and Gretel sent him money regularly. अब उसके जो पिताजी थे वो वेजिटेटेड रहते थे, यानी कि चुपचाप रहते थे, अब उनका दिमाग भी नहीं काम करता था। वेजिटेटेड का मेन मीनिंग क्या होता है? दिमाग भी काम ना करना। जब आपका दिमाग काम ना करे, ऐसी बीमारी शायद पैरालिसिस के अंदर होती है जब दिमाग काम नहीं करता है इतना। तो उसके पिताजी इस तरह से हो चुके थे कि अब उनका दिमाग काम नहीं करता था और वो अपनी दूसरी बेटी के घर पर हैमबर्ग में रहते थे, जहां पर कि ग्रेटल उन्हें उनके लिए पैसे भेजती थी लगातार। She herself had become almost Jewish in New York. अब वो भी न्यूयॉर्क में रह रहकर यहूदी हो चुकी थी। She had made friends with Jewish women. उसने अपनी दोस्ती भी जेविश वुमेन से की थी। ज्वाइन हेडेश, उनका जो एक ग्रुप था लेडीज़ का जेविश वुमेन का, वो भी उसने ज्वाइन किया था। Learn to cook Jewish dishes, उसने जेविश डिश भी बनाना सीख लिया था। Even her sigh was Jewish. हालांकि हालांकि नहीं, और उसका जो सांस लेने का तरीका था ना, वो भी काफ़ी हद तक यहूदियों की तरह हो चुका था। And she lamented continually over the Nazi catastrophe. और उसका जो तरीका था सांस लेने का, वो भी काफ़ी हद तक वैसा ही हो चुका था। और अब आगे क्या बात आती है कि उसने <coughs> सॉरी और आगे क्या बात आती है कि वो मतलब जो नाजियों द्वारा सर्वनाश किया गया था, पूरा विनाश किया गया था, कैटास्ट्रोफ किया गया था, उस पर ही काफ़ी लेमेंट करती थी, दुख जताती थी। She had her plot waiting for her beside his, his यहाँ पर आया डॉक्टर मार्गोलिन के लिए, in that part of the cemetery that the Sendzimir had reserved for themselves. अब जहाँ पर डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन ने प्लॉट लिया था, उसी के बगल में ही ग्रेटल ने भी अपना एक प्लॉट ले लिया था, जहाँ पर जो कि कब्रिस्तान के पास था और जहाँ पर कि सेंसिमिनर लोगों ने वहाँ पर अपना आश्रय किया था और वहाँ पर अपना जो है खुद के लिए उसे आरक्षित कर लिया, खुद ही अपना अड्डा जमा लिया था वहाँ पर। तो यहाँ तक कि अब मीनिंग देखिए, ब्लॉन्ड बता चुका हूँ मैं। टाइफस, टाइफस क्या meaning? A kind of disease with high fever, काफ़ी तेज बुखार के कारण होने वाला एक डिसीज है, एक बीमारी है। वेजिटेटेड क्या है? निष्क्रियता का जीवन जी रहा, living without any brain activity. Ostensibly का मीनिंग है प्रतीत रूप में, सीमिंगली। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर मार्गोलिन योन, अब डॉक्टर मार्गोलिन ने क्या किया? उबासी ली। Reached for the cigarette that lay in the ashtray, lay in an ashtray on the coffee table beside him. अब वहाँ उसके सामने कॉफ़ी टेबल पड़ी थी, जिस सोफे पर वो लिटा हुआ था, पड़ा था, गिरा पड़ा था या फिर आराम फरमा रहा था। उसके सामने कॉफ़ी टेबल पड़ी थी, उसके ऊपर एक एस्ट्रे पड़ी थी। एस्ट्रे क्या होती है? सिगरेट वगैरह रखने के लिए जो बाउल सा होता है उसे एस्ट्रे कहते हैं।
उसमें सिगरेट पड़ी थी, उसके लिए वो आगे बढ़ा। And began to think about himself, वो खुद के बारे में सोचने लगा। अब his career had gone well, उसका कैरियर जो है वो अच्छा जा रहा था अभी तक, या अच्छा गया था ये कह सकते हैं, मतलब वो काफ़ी सफल रहा। Ostensibly he was a success, वो उसने काफ़ी हद तक सफलता प्राप्त कर ली थी। वो शुरू से मतलब ऐसा प्रतीत होता है कि वो अभी तक सक्सेस में ही रहा है, उसे सफलता मिलती रही है। He had an office on West End Avenue and wealthy patients. उसका जो ऑफिस है वो कहाँ पर है, वेस्ट एंड अवेन्यू के अंदर है, और उसके जो पेशेंट्स हैं वो काफ़ी वेल्दी हैं, यानी कि काफ़ी पैसे वाले हैं। हिज कलीग्स रिस्पेक्टेड हिम, उसके कलीग उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। And he was an important figure in Jewish circle in New York. और न्यूयॉर्क के अंदर जो यहूदियों का जत्था है या यहूदी लोग रहते हैं उनमें इसका काफ़ी नाम भी है। What more could a boy from Saint-Simeon expect. अब सेंसिमिन से आए हुए एक लड़के को इससे ज़्यादा और क्या ही चाहिए, ऐसा इसके दिमाग में आता है। अ सेल्फ टॉट मैन, खुद से ही सीखा इसने सब कुछ। The son of a poor teacher of Talmud, Talmud के एक गरीब टीचर के यहाँ ये पैदा हुआ था, उनका बेटा था। In person he was tall, अब व्यक्तिगत हम बात करें तो ये काफ़ी लंबा था, कुछ हद तक हैंडसम भी था। And he had always had a way with women, और मतलब ये काफ़ी हद तक वुमेन में क्या है अपना मेल मिलाप बनाए रखता था अच्छे से। ही स्टिल परस्यूड देम, वो काफ़ी हद तक अभी भी इनका पीछा करता था वुमेन का। More than was good for him at his age and with his high blood pressure. अब क्या है वो मतलब उसकी एज काफ़ी हो चुकी थी, उसकी उम्र के अकॉर्डिंगली और उसका जो हाई ब्लड प्रेशर रहता था उसके अकॉर्डिंगली इसे ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन वो फिर भी ऐसा ही करता था, पीछा करता था। But secretly Solomon Margolin had always felt that he was a failure. लेकिन सीक्रेटली एक बात आती है कि सोलोमन मार्गोलिन को हमेशा ही ऐसा फील होता है कि वो हारा हुआ बंदा है, फेलियर है। As a child he had been acclaimed a prodigy, reciting long pages of Bible and studying the Talmud and commentaries of his own, on his own. अब क्या होता है, आगे क्या आता है, सोलोमन मार्गोलिन, उसे हमेशा ऐसा लगता था कि वो फेलियर रहा है। एक बच्चे के रूप में उसकी बात आती है कि जब वो मतलब छोटा था, एक बच्चा था, तब वो क्या करता था, उसकी प्रशंसा की जाती थी काफ़ी हद तक, और उसे ऐसा माना जाता था कि वो काफ़ी प्रतिभा संपन्न बालक है, यानी कि काफ़ी, जिसे हम साइकोलॉजी की लैंग्वेज में मुझे याद नहीं आ सकता, याद नहीं आ रहा, प्रतिभाशाली कहते हैं जिसे हम, तो प्रतिभाशाली बालक माना जाता था इसे, क्योंकि ये बाइबल के बड़े-बड़े पैसेजेस को भी याद कर लेता था और and studying the Talmud, Talmud की जो स्टडी है वो करता था, उसकी जो व्याख्याएं हैं, कमेंट्रीज है, वो भी खुद से ही करता था। When he was a boy of 11, जब ये 11 साल का हुआ, he had sent for a responsum to the Rabbi of Tarnow who had referred to him in his reply as great and illustrious. अब आगे क्या बात हुई कि जब वे 11 साल का था तब टार्नो के जो धर्मगुरु थे, टार्नो के, उनसे इसने जवाब मांगा कि मैं किस तरह का बंदा हूँ या कैसा हूँ। तो आगे से धर्मगुरु ने क्या लिखा सोलोमन के बारे में कि काफ़ी ज़्यादा महान है, काफ़ी ग्रेट है और इलिस्ट्रियस है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध कह सकते हैं हम। इस तरह से उल्लेखित किया, इस तरह से इसका जवाब दिया। रिस्पॉन्सम लिखित में जवाब मांगना होता है। In his teens he had become a master in the Guide for the Perplexed and the Kuzari. अब ये फिलोसफी के वर्क हैं Guide for the Perplexed and Kuzari. तो जब ये टीनेज में था ना तभी ये इसमें मास्टर हो गया था, मतलब काफ़ी हद तक इसने दक्षता हासिल कर ली थी फिलोसफी के इस वर्क में, गाइड फॉर द परप्लेक्स्ड और कुजारी में। टीन्स यानी कि 13 से 19 की age. He had taught himself algebra and geometry. अब उसने खुद को अच्छे से सिखा लिया था जो बीजगणित और रेखा गणित होते हैं उसके बारे में। एट 17, 17 साल की एज में क्या किया, he had attempted a translation of Spinoza's Ethics from Latin into Hebrew, unaware that it had been done before. 17 साल की इसकी उम्र थी जब इसने स्पिनोजा का लिखा हुआ जो ग्रंथ था या बुक थी उसे लैटिन से हेब्रू में ट्रांसलेट करने की कोशिश की। हालांकि ये जानता नहीं था कि ये ऑलरेडी किया जा चुका है, यानी कि ट्रांसलेशन ऑलरेडी हो चुकी है। Everyone predicted he would turn out to be a genius. सभी ने ये सोचना शुरू कर दिया था, ये प्रेडिक्ट करना शुरू कर दिया था कि ये बहुत बड़ा जीनियस बनेगा। But he had squandered his talent, लेकिन इसने अपने टैलेंट्स को दबा लिया, किसी तरह से खराब कर लिया। Continually changing his field of study, लगातार ये अपने स्टडी के फील्ड को चेंज करता रहा। And he had wasted years in learning languages, काफ़ी साल इसने बर्बाद किए लैंग्वेजेस को सीखने के लिए, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाने के लिए काफ़ी इसने साल बर्बाद किए। Nor had he had any luck with his one great love, Razel, the daughter of Melek the watchmaker. अब मेलेक नाम का एक घड़ी साज था, उसकी बेटी थी रेजल, उससे भी ये प्यार करता था, लेकिन उससे भी इसकी ज़्यादा मतलब नहीं बनी, ये शादी भी नहीं कर पाया उससे, उसे भी इसने खो दिया, उसमें भी इसका लक अच्छा नहीं था। Razel had married someone else and later had been shot by the Nazis. Razel ने भी किसी और से शादी कर ली थी और बाद में नाजियों ने उसे मार दिया था। All his life Solomon Margolin had been plagued and plagued by the eternal questions. अब पूरी की पूरी लाइफ सोलोमन मार्गोलिन क्या था इसके बारे में सोचता रहता था काफ़ी हद तक, और पूरी जीवन भर ये सोचता रहता था और काफ़ी ये जो शाश्वत प्रश्न थे, इटर्नल क्वेश्चन थे, इससे ये परेशान भी रहता था काफ़ी हद तक। तो अब यहाँ तक के मीनिंग देखिए फटाफट। एक्लेम्ड का मीनिंग होता है प्रशंसा किया गया, प्रेज्ड और एडमायर्ड। प्रोडिजी का मीनिंग है प्रतिभा संपन्न बालक, प्रतिभाशाली बालक, a child who is usually good at something. Talmud यहूदी परंपरा का एक प्रामाणिक ग्रंथ है, authoritative body of Jewish. Commentaries व्याख्याएं जिसे हम कहते हैं एक्सप्लेनेशंस। रेस्पॉन्सम जो मैंने आपको बताया था धर्मगुरुओं का लिखित में निर्णय, written decision from a rabbinic authority. Illustrious, illustrious होता है प्रसिद्ध एवं सफल, famous and successful. Guide for the perplexed and the Kuzari, ये दो जेविश फिलोसफी वर्क हैं। स्क्वायर स्क्वैंडर्ड का मीनिंग है बर्बाद करना, वेस्ट करना। प्लेड का मीनिंग है मुसीबत खड़ी कर देना या cause a lot of trouble. Eternal का मीनिंग यहाँ पर आपके सामने आता है शाश्वत, स्थायी या फिर कंटिन्यूइंग टू एवर। अब आगे बढ़ते हैं हम। He still lay awake at night trying to solve the mysteries of the universe. अब ये रात रात भर जागता रहता था, पूरी रातों भर। किस लिए जागता था? ताकि इस संसार में जितने भी रहस्य हैं उनको सुलझाने की कोशिश करे। बहुत यहाँ पर ये सुलझाने की कोशिश करता था। ही सफर्ड फ्रॉम हाइपोकॉन्ड्रिया, ये हाइपोकॉन्ड्रिया से सफर कर रहा था। And fear of death haunted even his dreams. और ये जो इसके मन में डर, खौफ था एक मौत का, वो इसके ख्यालों में, इसके सपनों में भी आता था, जिससे डरता था। Hitler's carnage and the extinction of his family had rooted out his last hope for better days, had destroyed all his faith in humanity. अब बात आती है यहाँ पर हिटलर के शासन की। तो जो हिटलर का शासन था उसमें भी ये काफ़ी मतलब निराशावादी रहा था पूरी तरह से, क्योंकि पहले ही हमने पढ़ा कि अब इसकी लाइफ जो है वो काफ़ी अच्छी नहीं रही है, काफ़ी इतना मतलब अच्छे से नहीं रह पाया है। तो हिटलर के शासन में इसके साथ क्या हुआ था, इसके घर वालों को काफ़ी परेशान किया गया था, इसकी फैमिली जो है वो छिन गई थी इससे। ये अपने बेटर डेज की एक्सपेक्टेशन करता था, जो कि लास्ट होप इसकी फैमिली थी उसे इसने खो दिया था। Had destroyed all his faith in humanity. और जो इसका मानव जाति के प्रति मतलब श्रद्धा थी, ह्यूमैनिटी में एक फेथ था, वो भी अब नष्ट हो चुका था। He had begun to despise the matrons. Matrons क्या होता है? शादीशुदा महिलाएं। और वो शादीशुदा महिलाओं की निंदा करने लगा था। Who came to him with their petty ills, जो कि मतलब बेफिजूल के ही छोटी छोटी बीमारियां लेकर इसके पास आ जाती थी। While millions were devising, devising आविष्कार करना, horrible deaths for one another. और इसी समय क्या था, जब बहुत से लाखों करोड़ों लोग जो एक दूसरे को मारने की स्कीमें बनाते थे, आविष्कार करते रहते थे नए नए कि इसको कैसे मारें, इसको कैसे मारें। तो यहाँ तक के मीनिंग देखिए। हाइपोकॉन्ड्रिया, हाइपोकॉन्ड्रिया का मीनिंग है स्वास्थ्य के बारे में ऐसा धारण चिंता, रोग, रम, morbid depression about one's own health, खुद के हेल्थ को लेकर ही काफ़ी चिंता हो जाना। कार्नेज नरसंहार, मास्कर। एक्सटिंक्शन, एक्सटिंक्शन क्या होता है? विलोप या विनाश। मैट्रन्स शादीशुदा महिलाएं, मैरिड वुमेन। डिवाइजिंग आविष्कार कर रहे या इन्वेंटिंग इन्वेंशन।
Gretel came in from came in came in from kitchen. अब ग्रेटल इतने में ही किचन से आ गई, यानी कि अभी वो सोफे पे लेटा हुआ है डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन ख्यालों में ही अपने पुलाव बनाए जा रहा है। इतने में ही किचन से ग्रेटल आती है। What shirt are you going to put on, और पूछती है कौन सी शर्ट पहनने वाले हो पतिदेव। Solomon Margolin regarded her quietly. वो बिल्कुल शांति से अपनी वाइफ को चुपचाप देखता रहता है। She had had her own share of troubles. अब वो बताता है कि उसकी वाइफ के खुद के बहुत से ट्रबल्स हैं। She had suffered in silence for her two brothers, even for Hans the Nazi. अब आगे बताता है कि वो अपने भाइयों को लेकर भी काफ़ी दुखी है, चुपचाप दुख सहती रहती है। हालांकि जो हंस हंस है जो, वो भी एक नाजी था। She had gone through a prolonged change of life. उसने अपने जीवन के लंबे समय में बहुत से मतलब रेगुलर जो चेंजेस होते रहते हैं उन चेंजेस को देखा है। Now her face was flushed and covered with beads of sweat. अब उसका जो फेस है वो पूरी तरह से लाल हो चुका था और उसके फेस पर बीड्स बीड्स यानी कि पसीने की बूंदें आ रखी थी। स्वेट पसीना होता है, बीड्स बूंदें होती हैं। He earned more than enough to pay for a maid. अब वो बताता है कि वो इतनी कमाई तो कर सकता है कि एक मेड को पे कर सके, लेकिन फिर भी क्या है, ग्रेटल इंसिस्ट करती है कि वो खुद से ही सारा काम करेगी घर का, इवन द लॉन्ड्री, चाहे वो कपड़े धोने का काम ही क्यों ना हो। It had become a mania with her. अब ये उसके लिए एक पागलपन सा बना हुआ था। Every day she scoured the oven. पूरा मतलब हर एक दिन ये क्या करती थी, किचन को रगड़ रगड़ के साफ करती थी। She was forever polishing the windows of their apartment on the sixteenth floor and without using a safety belt. अब वो आगे बताता है कि पागलपन इतना चढ़ चुका था उसके ऊपर कि वो अपार्टमेंट के सोलहवें माले पर रहते हुए उसकी जो वाइफ है ग्रेटल, वो विंडोज़ को पॉलिश करती थी और बिना सेफ्टी बेल्ट के ये काम करती थी सोलहवें माले पर खड़े होकर। मीनिंग देखिए, प्रोलॉन्ग लंबे समय तक रहने वाला, continuing for a long time, flushed लाल रंग का, हॉट रेड कलर होता है, बीट्स बूंदे होती हैं, ड्रॉप्स। स्कोर्ड क्या होता है, रगड़ कर साफ करना, cleaned by rubbing. Mania, mania क्या होता है, उन्माद या अति उत्साह, ग्रेट एंथुसियाज्म विद समथिंग। तो अब आगे बढ़ते हैं। All the other housewives in the building ordered their groceries delivered, but Gretel lugged the heavy bags from the supermarket herself. आगे भाई साहब बताते हैं कि अपार्टमेंट में और जो औरतें थी, हाउसवाइफ्स थी, जो गृहिणियाँ थी, वो अपना जो ग्रोसरी का सामान है, किराने का सामान है, वो घर पर ही ऑर्डर करके मंगवाती थी। लेकिन ग्रेटल उसका भी खर्चा बता, बचाती थी, सुपरमार्केट खुद जाती थी और सारे हैवी हैवी बैग ढोकर लाती थी। Now husband and wife sized each up wearily, feeling the strangeness that comes of great familiarity. Contrast अच्छा है यहाँ पर।
तो पति पत्नी एक दूसरे को देखने लग गए, एक दूसरे को each other wife sized each other up really अब पति पत्नी एक दूसरे को थोड़ा थोड़ा निराशा से देख रहे हैं थोड़ा थोड़ा विनोद के साथ, प्यार के साथ देख रहे हैं feeling the strangeness that comes of great familiarity और एक ऐसी स्ट्रेंजनेस एक ऐसा अचंबा सा हो रहा है उन्हें, एक ऐसा मतलब अजीब अजनबीपन महसूस हो रहा है जो कि काफ़ी फैमिलियर सा है, यानी कि ऐसा तो है फैमिली में ही है वो, लेकिन अजनबीपन महसूस हो रहा है एक दूसरे को देखकर। He was always amazed at how she had lost her looks वो काफ़ी इस बात को लेकर अमेज्ड रहता है, काफ़ी अचंभित रहता है कि उसकी पत्नी ने किस तरह से अपनी सुंदरता को खो दिया। No one feature had altered हालाँकि कोई भी मतलब ऐसे उसके नाक नक्श नहीं बदले हैं but something in her aspect had given way लेकिन उसके व्यवहार के तरीके जो हैं वो काफ़ी चेंज हो गए हैं। चाहे वो उसकी प्राइड हो, यानी कि आत्मसम्मान हो, दृष्टिकोण हो उसका होपफुलनेस हो, उसकी जो आशा है होप है, या फिर क्यूरियोसिटी है, उसकी किसी चीज़ को जानने की इच्छा, जिज्ञासा है, ये सारी काफ़ी हद तक चेंज हो गई थी। ही ब्लटेड आउट और अचानक से वो बोल पड़ा। मतलब बोलता था लेकिन एकदम से ही देख रहा है अपनी वाइफ को, और वो भी ऐसे प्यार से और निराशा से देख रही है, ये भी देख रहा है। अचानक से ये बोल पड़ा What shirt it doesn't matter a white shirt कौन सी शर्ट शर्ट अपने को मैटर नहीं करती, एक वाइट शर्ट ले आओ। You are not going to wear the tuxedo और वो कहती है कि तुम टक्सीडो टक्सीडो क्या होता है? डिनर की जो ड्रेस होती है उसके लिए यूज़ किया जाता है कि तुम डिनर जैकेट नहीं पहनने वाले हो। Wait I will bring you a vitamin और बाद में ही दूसरी बात बोलती है कि रुको, मैं तुम्हारे लिए विटामिन लेकर आती हूँ। I don't want a vitamin मेरे को विटामिन नहीं चाहिए। ये बोलता है डॉक्टर सोलोमन मार्गोलिन। और but you yourself say they are good for you लेकिन फिर आगे से ग्रेटल बोलती है कि but you yourself say that they that are good for you they are good for you लेकिन तुम्ही ने तो कहा था कि ये तुम्हारे लिए अच्छी हैं। लीव मी अलोन मुझे अकेला छोड़ दो मार्गोलिन साहब कहते हैं। Well it's your health not mine तो वो भी आगे से कहती है ग्रेटल कि ठीक है, ये तुम्हारी हेल्थ है, मेरी थोड़ी ना मेरे को क्या। फटाफट मीनिंग देखिए। लग्ड यानी कि ढोया करना किसी चीज़ को कैरिड रियली का मीनिंग है निराशा मिश्रित विनोद के साथ विद डिसअपॉइंटमेंट एंड अम्यूजमेंट और एस्पेक्ट का क्या मीनिंग है? व्यवहार का तौर तरीका way of behaviour blurted out का मीनिंग है अचानक बोल पड़ना speak out suddenly tuxedo dinner jacket को बोला जाता है। अब आगे बढ़ते हैं चैप्टर में। And slowly she walked out of the room और फिर वो चुपचाप वहाँ से स्लोली बाहर चली गई रूम से चलकर hesitating as if she expected him to remember something and call her back और वो हेजिटेट होते हुए थोड़ा थोड़ा ये एक्सपेक्टेशन के साथ जा रही थी कि उसका पति जो है वो बुलाएगा उसे किसी चीज़ के लिए, पूछेगा और पीछे से आवाज़ लगाएगा, यानी कि उसे कोई चीज़ याद आएगी रिमेंबर आएगी और फिर वो उसे पूछने के लिए वापस से अपनी पत्नी को आवाज़ लगाएगा। ऐसा एक्सपेक्ट करके ग्रेटल महोदय वहाँ से जा रही हैं। ये यहाँ पर हमारा सीन फ़र्स्ट ख़त्म होता है।
और पार्ट फर्स्ट जो है वीडियो का यहीं तक है। मीनिंग्स जो है मैंने आपको साथ साथ बता दिए हैं, तो वीडियो को पॉज करके साथ साथ मीनिंग भी लिखते रहिएगा। और पॉसिबल हुआ तो इसकी जो पीडीएफ है चैप्टर कंप्लीट होने के बाद आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल जो है वो है Solution Hub triple zero one, इस नाम से टेलीग्राम चैनल जो है हमारा है। डिस्क्रिप्शन में मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम पर जाकर सर्च कर सकते हैं, Solution Hub triple zero one नाम से पेज आएगा, उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं पर आपको इसकी पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड कर दी जाएगी चैप्टर के एंड में इसके वर्ड मीनिंग्स की। तो मिलते हैं बाकी सेकंड पार्ट में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you, जय हिंद।